हलो फ्रेंज्स वेलकम डू रसोई के चटकारे विदमलिका आज मैं बनाऊंगे आपके साथ में एक ऐसा डजर्ट जो हर किसी को बहुत पसंद आता है और उसे कहते हैं मालपुवा यह है मालपुवा रब्री के साथ बनाएए और उसे खाईए और अपने तिवहार को उतना ही पी जादा और रंगीन बनाएए चलिए बनाए और रब्री के साथ मालपुवा बनाने के लिए सबसे पहले हम इसके लिए एक चाश्णी बनाएँगे एक ग्लास पानी डाल दीजे इसमे डाल देंगे एक बाउल चीनी और इसको मेल्टोने देते हैं चाश्णी जब तक हमा प्रबडी के लिए डाल दीजे डो ग्लास दूद यह मैंने मलाई के सान डाला है उसका स्वाद उतना ही और अच्छा आता है मालपूई गूल के लिए एक बाउल आटा ले लिजे और उसमें डाल दीजे थोड़ी सी इलाईची इसको हम दूद की मदद से गूल बना के रेडी करेंगे इसमें मैंने मलाई वाला दूद लिया है इससे उसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़के आता है इसको हमें उस लेवल तक गूल बनाना है जहां तक कि इसमें एक भी कुटली ना रहे एक बाउल लाटे में लगबग मेरा एक गलास दूद लग गया है और ये देखिए कितना यूनिफॉर्म इसका गूल बन के रेडी हो गया है इसे बहुत अच्छी तरीके से पेट ली जगा तक कि इसमें पिल्कुल भी कुटली ने रहने चाहिए रबडी के लिए दूद अल्मूस्ट आधा हो चुका है इसमें डाल दीचे आधा बाउल चीनी और थोड़ा सा इलाइची पाउडर और इसको बिल्कुल धीमी आज पे दो से तीन मिनट के लिए और पकने देते हैं तब तक मैं हम अपने मालपुए रेडी कर देते हैं मालपुए बनाने के लिए मैंने ही चड़ा दिया है ये गराम हो चुका है आब इसमें हम डाल देंगे मालपुए का घूल मालपुए हमेशा देसी घी में बनाएए बहुत अच्छा टेस राता है ये देखिए गोल्डन ब्राउन होने तक हमेने अच्छी तरीके से फ्राइ कर लेंगे पलटके पलटकी के लिए आप चिम्ट्रे का भी उस कर सकते हैं देखिए बेकुट पफेक सिक चुका है इसे हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से अपने बाकी मालपुए भी बना लेते हैं मालपुए हमारे रड़ी हो चुके हैं अब इनको हम चाशनी में डिप करकर के निकालेंगे रिखिए इस तरीकी से ने डालिए यह पल्टा और इन्हें निकाल लिए यह बहुत ही पतले-पतले बनते हैं उसी में इतना इनका टेस्ट बढ़ जाता है इसी तरीके से सारे मालपुए निकाल लिए मालपुए आपके तयार हो चुके हैं रड़ी से जजा करके इनका स्वादिश्ट स्वाद का मज़ा लिए